गुद मॉनिंग गुद आफिन गुद इवनिंग दोस्तों केविन सब बाक्रम पर्सनल टूटर स्टैंडर्ड ट्वेल्ट चॉग्रफी प्लेलिस्ट आप लोग मेरे साथ देख रहे हैं चैप्टर है, सेकंडरी अक्टिविटीज टॉपिक है इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक, इस हाई टेक्नोलोजी इंडस्ट्रीज एक नया जॉनर अब इंडस्ट्राइशन में डिवलप हो रहा है कुछ नई इंडस्ट्रीज अब सड़नली होराइजन में हमें उठती हुई दिख रही है इस अब जहां पे भी जादा रिसर्च और डिवलपमेंट होती दोस्तों जाहिर सी बात है वहां पे जो भी आउटपुट होगा मतलब जो प्रोडक्ट बन के आएगा दाट वोड बी फार मोर एडवांच दान दोस कंटेंप्रारी प्रोडक्स दाट हेल इन येस्टरियर्स अब इन जेनरेशन्स में इन इंडस्ट्रीज में वाइट कॉलर मतलब हाइली स्पेशलाइजड एजुकेटड जो एम्पलॉईज होते हैं वो लोग पूरा मैनेजमेंट देखते हैं और ट्रस्ट मी ये मुठीवर लोग एक्चुल वर्क करने वाले एक्चुल प्रोडक्शन देखने वाले वर्कर्स जो की ब्लू कॉलर्ड लोग होते हैं उनको ओवर्कम कर लेते हैं दोस्तों एजुकेशन हाज प्रोवाइड अचांस वो पीपल तो गो आहेड और बिकम आपार्ट अफ इस इंडस्ट्री highly qualified personnel, scientists, pharmaceutical वगरा के अंदर फिर इसके अलावा हम बात करते हैं highly qualified some officials जो management जानते हैं यह सब लोग in technological high technological industries के पार्ट बनते हैं हम देखते हैं कि इन industries में basically यह professional workers जो highly skilled होते हैं होते ही हैं साथी साथ यहां major working जो होती है, वो robotics के थूभी की जाती है, मतलब major part of the production process is now taken away from the labor who actually works as a workforce out there, वो blue-collared लोगों से अब वो चीजे ले ली गई है, now the production is many a times managed by robotics साथी साथ यहां पर computer aided designs बनने लगी हैं जिसे हम CAD कहते हैं, computer aided designs पर अब यह robotics work करते हैं, पूरा काम एक assembly line पर होता है, there is least involvement of human factor अब यह जो भी industries होती है, इनका एक अलग factorization होता है, इनके कुछ अलग factors होते हैं, let us have a look at them इन industries को अगर पहचानना है, तो आपको मिलेगा एक well managed, पूरा का पूरा well managed एक area जहां पर साफ सफाई सच में दिखती हैं आप इन industries में जाते हैं दोस्तों, so you don't feel कि आप किसी factory में आया या किसी production unit में आया है, gone are those days जब बड़े-बड़े immense infrastructure खड़े किये जाते थे, बड़े-बड़े structures होते थे, उसके अंदर smelting चल रही है, कोई iron ore खीच के निकाल रहा है, कई चिंगार या निकल रही है, कई एक process चल रहा है, cheap car मची है, लोग चिला रहे है, कुप sound है, no, यहाँ पर काम एकदम high-tech way में होता है, जगे क्योंकि सारे units, अलग-अलग काम के units bifurcated हैं दोस्तों, every unit is bifurcated and probably इसी कारण से इन जगहों को business parks कहा जाता है, every division has a separate unit, वहाँ पर लोग अपना सिर्ख अपाते रह हैं, but they are highly professional people and वहाँ पर हमें वो chaotic factories का, एक factory से हमें एकदम से किमे जाती है, एक chaotic unit जहाँ पर पूरा काम chaos के साथ में हो रहा होगा, वो चीज हमको यहाँ नहीं दिखती हैं दोस्तों, वो चीज काफी हद तक बदल जाती है, now, इसके अलावा, कुछ ऐसे regions निकल कर आये हैं, जो industry-wise regionally concentrated रहते हैं, मतलब software के लिए कोईसी एक जगे हो गई, उसके बाद में production of automobile के लिए कोईसी एक जगे हो गई, textile के लिए कोईसी एक जगे हो गई, तो अब कुछ ऐसी जगे हैं, निकल कर आ रही है, they are known as technopolis, technopolis कुछ ऐसे regions होते हैं, जो कि किसी एक production के लिए famous है, regionally concentrated रहते हैं, self-sustained हैं, मतलब इन technopolis में दोस्तो ऐसा रहता है, कि आप लोग वहाँ पे sustainability के लिए सब चीज़े ले सकते, they have got their own park, they have got their own market, they have got their own health services, they have got their own security services, मतलब, you just can imagine that these places are a dream place for these highly specialized personnels, आपको उस जगे अगर job करना है, आपको वहाँ काम करना है, आपको वो सब चीज़े जो जीने के लिए ज़रूरी होती है, housing से लेके, clothing, water, sanitation, health, education, सब कुछ आपको वहाँ मिल जाता है, that's why they are called highly specialized zones, ऐसे technopolis areas आपको मिलते हैं, Silicon Valley, North California में और Silicon Forest, that is near Seattle, so, सोचने की बात है, हमारे इंडिया में भी ऐसे कुछ zones है कि नहीं है, think about it, दोस्तो, यहाँ पे खतम होता है, यह topic, chapter, I hope आपको समझ में आया होगा, फिर भी अगर कुछ चीज़ें समझाने के लिए रह गई है, या आपको समझ में नहीं आई है, तो प्लीज नीचे comment box से comment जरूर करना, दोस्तो, I'll be going ahead and replying back, remember, until and unless you don't let me know what and where am I lacking or what information I need to perceive more clearly, elaborately, I won't be able to help you, so, thank you very much, you can contact me via Insta, via WhatsApp, at the numbers given below, एक और information, दोस्तो, अब हमारा Personal Tutor 2 channel, co-exist कर रहा है, we have been receiving overwhelming response, a huge subscriber base, तो अब हमको हमारे कुछ videos, उस channel पे भी shift करना पड़ रहे हैं, you will find our further videos at that very channel, मैं Kevin sir, यही पे आप लोगों के साथ हमेशा रहूँगा, thank you very much, take care, bye bye